नमस्कार दर्शकों, मैं suresh shrimali Graho Ka khel कार्यक्रम के माध्यम से जन्म कुंडली विश्लेषण के इस स्पेशल प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत करता हूं। बहुत सारे लोग होते हैं जो अपने जिंदगी में प्रोफेशनल चीज को भी लेकर कंफ्यूज रहते हैं कि मुझे जॉब करना है, बिजनेस करना है। कुछ लोग जॉब करते हैं, साथ में मैरिटल लाइफ को चला नहीं पाते हैं। कुछ लोग इन दोनों को सही चला पाते हैं। तो आज का युवा इन उधेड़ बुन और इस डायलमा की जिंदगी से परेशान हो चुका है। इसी कड़ी में आज मैं जिस शख्स की कुंडली का विश्लेषण कर रहा हूं, उनकी उम्र 26 साल और 10 महीने, आप इसे 27 साल का पुरुष कह सकते हैं। नाम अभि शर्मा, रहते नई दिल्ली में है। आमतौर पर इस कार्यक्रम के माध्यम से मैं किसी का भी नाम इसलिए नहीं लेता हूं क्योंकि मुझे गोपनीय रखना पसंद है, लेकिन अगर कोई खुद चाहे तो मुझे कोई ऐतराज नहीं है। इनका प्रश्न है कि मेरी शादी कब होगी, 27 साल की उम्र हो गई है और आमतौर पर जब लोगों की मैरिटल लाइफ खराब होता है वो देखता है तो वह शख्स चाहता है कि मेरी मैरिटल लाइफ कैसे रहेगी, मैं जॉब में सक्सेसफुल हो पाऊंगा या बिजनेस में, और इसके लिए हेल्थ अच्छी होनी जरूरी है। तो हेल्थ का भी इन्होंने प्रश्न पूछा है। तो आइए इनकी जन्म कुंडली में लग्न को भी हम देखेंगे और नवमांश को भी देखेंगे और फिर इनके सवालों के जवाब दिए जाएंगे। इससे आपका जो दर्शक है उनका मनोबल भी बढ़ेगा, ज्योतिष पर विश्वास बढ़ेगा। साथ में आपको ये उम्मीद रखनी चाहिए कि यस, समस्या है तो समाधान शब्द भी है, शब्द भी बना है, तो इसका इस्तेमाल कैसे किया जा सकता है। एक नजर अभि शर्मा की कुंडली पर। इस वक्त आप, जो आप ये कुंडली देख रहे हैं, 4 नंबर की कुंडली है, इसे हम कर्क लग्न की कुंडली कहते हैं। लग्न के लॉर्ड बनते हैं चंद्रमा, जो कि फोर्थ हाउस में विराजमान है। अब लग्न जो है वो 22.35 डिग्री के हैं, यानी ऐसे लोगों की जिंदगी में 40 साल के आसपास बहुत जबरदस्त भाग्योदय होता है। लग्न युवा हो तो इंसान यंग एज में ही तरक्की कर लेता है, लेकिन चंद्रमा जो कि लग्नेश होकर फोर्थ हाउस में विराजमान है, 1 डिग्री के हैं, यानी 29 डिग्री तक भोगना है, तो ये बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है। और फोर्थ हाउस में शुक्र के साथ चंद्रमा विराजमान होने से इंसान को, जो कि इलेवंथ हाउस इनकम हाउस के लॉर्ड होकर विराजमान है फोर्थ हाउस में, और शुक्र 9.34 डिग्री के यानी युवा है, तो ये तो तय है दोस्त कि ये जो मालवीय योग कुंडली में बन रहा है, क्योंकि केंद्र में शुक्र स्वग्रही उच्च राशि हो जाए तो मालवीय नामक राजयोग बनता है। ये राजयोग आपको अपनी जिंदगी में बहुत सारी सुख सुविधाएं, गाड़ी, मकान, कंफर्टेबल जिंदगी, आप जैसी जिंदगी चाहते हैं वैसी अगर मेहनत कर ली तो वो जिंदगी आपको मिल जाएगी जो आप चाहते हैं, क्योंकि ये मालवीय योग कर रहे हैं। वहीं <clears throat> ट्वेल्थ हाउस में जो केतु विराजमान है, जो कि विदेश यात्राओं का घर है, इनकी दृष्टि जब लग्नेश पर पड़ती है तो यह तय है कि आपको जन्म स्थान से दूर भाग्योदय करने का मौका मिलेगा। यानी आप पैदा नई दिल्ली में हुए हैं, नई दिल्ली में रहते रहोगे तो वो रिजल्ट नहीं मिल पाएगा जो चाहिए। इसके लिए जन्म स्थान और कर्म स्थान अलग अलग होते हैं कई लोगों के, हर एक के नहीं। तो आपके लिए ये पोजीशन बन रही है। अब बात करते हैं एनर्जी लेवल के लॉर्ड मंगल की। मंगल आपकी कुंडली में बहुत ही सुंदर पोजीशन के लॉर्ड बनते हैं। फिफ्थ हाउस जहां 8 नंबर लिखा और 1 नंबर जहां लिखा वो कर्म का स्थान, इन दोनों के लॉर्ड मंगल बनकर विदेश यात्रा, दूर दराज की यात्रा, जन्म स्थान से दूर कर्म स्थान पर विराजमान है। मंगल केतु आपको भारत से बाहर दूर दराज की यात्राएं, स्पेशली महाराष्ट्र और साउथ की तरफ लेकर जाते हैं, तो आप इस बारे में कूच कर सकते हैं। चौदह पॉइंट चवालीस डिग्री के मंगल आपके अंदर एनर्जी लेवल हमेशा रखेंगे। <clears throat> इम्यूनिटी में सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार के अलावा <clears throat> कोई बड़ी समस्या आपको नहीं आएगी। इसका अर्थ यह है कि आपकी सेहत ओवरऑल अच्छी रहेगी और यह आपको बहुत ऊंचाइयों तक लेके जाएंगे। <clears throat> वहीं कर्क लगन में योग कारक ग्रह भी मंगल ही बनते हैं। वो जब केतु के साथ विराजमान हो जाए तो आग और करंट से हमेशा खतरा रहता है, इस पर विचार करेगा, क्योंकि इन दोनों की दृष्टि आपके रोग भाव पर पड़ती है। आगे बढ़ते हैं, ट्वेल्थ हाउस के लॉर्ड बुध बनते हैं। बुध आपकी कुंडली में देखिए सूर्य, बुध और बृहस्पति ये तीनों प्लेनेट छह नंबर में विराजमान हैं। यहां पर सूर्य बुध का बुधादित्य योग बनता है <clears throat> और बुध स्वग्रही उच्च राशि और मूल त्रिकोण राशि में विराजमान है। इससे यह पता लगता है कि आपकी कुंडली में नौकरी करने का योग बत्तीस साल की उम्र तक बनता है और बत्तीसवें साल में भाग्योदय जब होता है तो व्यापार का योग बनता है। बत्तीस और चालीस साल आपकी जिंदगी में मेजर टर्निंग पॉइंट साबित हो गए, तो इसके लिए आपको विचार करना चाहिए। <clears throat> आगे बढ़ते हैं, सेवंथ हाउस की बात करते हैं। सेवंथ हाउस में शनि विराजमान है, जो कि यहां पर शश योग बना रहे हैं। शश योग सेवंथ और एट्थ हाउस के लॉर्ड बनकर शनि, जो कि कर्क लगन में एक तरह से बाधक भी माने जाते हैं। इस वजह से ये शनि की लगन पर भी दृष्टि और लग्नेश पर भी, यानी दस नंबर से आप चार की तरफ एक एरो जा रहा है और चार नंबर के लॉर्ड चंद्रमा पर भी दृष्टि है। यह आपको कंफ्यूज, डबल माइंड, स्ट्रेस और साथ में डिस्टर्ब, डिस्ट्रैक्शन, अननोन फियर, ये सब में बना के रखें। इसके लिए आप जितना आप अपने आप को ऑक्यूपाइड रखेंगे, बिजी रखेंगे, उतना शनि आपको लाभ देगा। और ये व्यापार भाव में शनि ये दर्शाता है कि आपके व्यापार करने की कुंडली है, वो भी food and beverages, hotel, restaurant का काम, या फिर शनि से संबंधित काम जो iron, building material, construction, production, manufacturing के लॉर्ड हैं। यहां पर एक बात स्पष्ट कर दूं कि थर्ड हाउस में विराजमान विराजित बृहस्पति की पांचवी दृष्टि आपके व्यापार स्थान और शनि पर है, भाग्य स्थान पर है जो खुद का घर है, और लाभ स्थान पर है। इन तीनों पर बृहस्पति की दृष्टि <clears throat> निश्चित रूप से आपको इतनी तरक्की दिलवाएगी जो आपने कभी कल्पना भी नहीं की होगी। मैंने ऐसे बहुत सारे लोगों को देखा है जो कुंडली के राजयोगों को लेकर बैठे रहते हैं कि श्रीमाली जी ने या पंडित जी ने कहा है कि हमारी कुंडली में राजयोग है, करते तो कुछ है नहीं, क्योंकि आप खुद कुछ नहीं करते हैं। आप खुद हाथ पर हाथ धरे रह जाते हैं। आजकल की यंग जनरेशन को आप देखिए जाकर, बड़ा दुख होता है। सिगरेट पीते हैं, थड़ी पर बैठे रहते हैं, गाली गलौज करते हैं, मोटरसाइकिल भगाएंगे, जवानी जीनी चाहिए, लेकिन जवानी में आप अपना इंतजाम कर रहे हैं प्रौढ़ अवस्था को बर्बाद करने का।
आप कितने प्रोडक्टिव काम करते हैं, कितने युवा है जो बहुत सारी पढ़ाई करते हैं। आज हिंदुस्तान सबसे ज्यादा युवाओं का देश है, लेकिन युवा करते क्या हैं? क्या प्रोडक्टिव काम किया है? क्या हमने इनोवेशन किया है? क्या हमने कोई स्पेशल काम किया है? क्या हमने देश और दुनिया का नाम रोशन किया है? कुछ लोगों ने जरूर किया है, आप में से भी कुछ लोगों ने जरूर किया होगा, लेकिन ज्यादातर लोग नहीं कर पाते हैं। भाग्य भरोसे बैठे रहना या फिर अपने आप हो जाएगा, दूसरों को देखकर जलन रखने से कुछ नहीं मिलेगा। इसलिए कर्म करने पर लाभ मिलेगा। और यह लाभ आपको कब मिलने वाला है? क्योंकि अभी आपको चल रही गुरु की दशा में बुध का अंतर जो 24 अगस्त 2020 तक रहेगा। फिर गुरु में केतु आते ही केत छुड़ावे खेत, ये आपको तरकीब लगा देगा और वही वक्त आपकी शादी का होगा। दूसरा, 24 जनवरी 2020 में आपको शनि की ढैया लगने वाली है। तो जनवरी के बाद आपका भाग्योदय होगा, अगस्त सितंबर के बाद और तेजी से होगा। तो 2020 के एंड में आपकी शादी करने का भी योग बन रहा है। मैरिटल लाइफ अच्छी रहेगी, कुंडली मिलाकर शादी करना यह ध्यान रखना, क्योंकि आप मंगली हैं और मंगल ट्वेल्थ हाउस में जो विराजमान है, इससे यह पता लगता है कि आपको मंगली से ही शादी करनी चाहिए। <clears throat> कुछ कुछ ऐसे लोग आपको जिंदगी में मिलेंगे जो ये कहेंगे कि सातवें घर में शनि विराजमान है इसलिए मंगल दोष भंग हो जाता है। मैं ऐसी किसी बातों पर विश्वास नहीं करता हूं। आप विश्वास करते हैं, करते रहिए। मुझे लगता है कि मंगल की कोई काट नहीं कर सकता। शनि के अंदर तो बिल्कुल ही ताकत नहीं है जो मंगल की काट कर सके। जो लोग ऐसा सोचते हैं या बोलते हैं उन लोगों को मेरा एक प्रश्न है कि जब मंगल शनि के घर में जाते हैं तो उच्च के हो जाते हैं, और शनि के अंदर अगर इतनी पावर है कि वो मंगल की काट कर सके, तो शनि जब मंगल के घर में जाते हैं मेष राशि में तो नीच के कैसे हो जाते हैं? अगर उनके अंदर इतनी पावर है तो उच्च का होना चाहिए। अब मैं नवमांश कुंडली के कुछ पॉइंट बताता हूं जिससे आपकी स्थिति और ज्यादा क्लियर हो सकती है। ये 10 नंबर की कुंडली बनती है, इसे मकर लगन की कुंडली बनते हैं, कहते हैं। लगन और धन भाव के लॉर्ड होकर शनि रोग भाव में विराजमान है, जो आपको हड्डियों की तकलीफ दे सकते हैं आने वाले टाइम में। तो आपको अपने कैल्शियम का ध्यान रखना चाहिए और नींद पूरी लेनी चाहिए, स्ट्रेचिंग और एक्सरसाइज जरूर करनी चाहिए। वहीं सेकंड हाउस में मंगल और बृहस्पति का परिजात योग बनता है, जो कि आपके लिए बहुत बड़े राजयोग वाला कारण बनता है। इस वजह से मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले टाइम में आप बड़े लेवल की तरक्की करेंगे। वो आने वाला कब है? 32 वर्ष और 40 वर्ष में पहले क्लियर कर चुका हूं। शुक्र विदेश यात्राओं के घर में विराजमान है, यह तय है कि आपकी, क्योंकि फिफ्थ हाउस और टेंथ हाउस के लॉर्ड बनते हैं शुक्र, जो ट्वेल्थ हाउस में विराजमान हो जाए तो इंसान के ज्यादातर ख्वाब खुशियां पूरी हो जाती है। अब इसके अंदर आप ये याद रखिएगा, जिन्होंने जो खुशियां प्राप्त करनी थी वो प्राप्त करने के बाद क्या हुआ है उनका। इसलिए हर पल खुशी मनानी चाहिए, हर पल को जीना चाहिए इंसान को। ये होगा तो मैं खुश होऊंगा, वो ठीक है, लेकिन हर पल खुश रहकर करना चाहिए। इसके लिए मैं कई बार कहता हूं कि आप खुशी पाने के लिए कोई काम करोगे तो हो सकता नहीं भी मिले, लेकिन अगर हर काम को खुश रहकर करोगे तो खुशी जरूर मिलेगी, ऐसा मेरा मानना है। अब टेंथ हाउस जो कर्म का होता है, वहां पर चंद्र केतु का ग्रहण दोष है। टेंथ हाउस के लॉर्ड बनते हैं शुक्र, <clears throat> उस पर सूर्य राहु के ग्रहण दोष की दृष्टि है।
ये एक वीक पॉइंट आपका। और चंद्र केतु का ग्रहण दोष, ये दोनों नवमांश में ग्रहण बनने की वजह से बहुत सारे लोग एंग्जाइटी, क्यूरियोसिटी, उतावलापन, जल्दीबाजी में ग्रसित होते हैं और ऐसे लोगों के अंदर धीरज, धैर्य और संयम नाम की चीज नहीं होती है। पेशेंस के साथ अगर आप चलोगे, सही स्ट्रेटेजी के साथ चलोगे और मैं कुछ उपाय बताऊं उससे करोगे तो आपको लाभ जरूर मिलेगा। अब सिक्स हाउस और नाइन्थ हाउस के लॉर्ड बनते हैं बुध। थावर कीजिए थापना, बुध कीजिए व्यापार। ये बुध भी आपके सेवंथ हाउस में विराजमान है, जो कि व्यापार का घर है। इस घर में विराजमान होना और लगन कुंडली में शनि का स्वग्रही विराजमान होना, ये दोनों दर्शाते हैं कि आप निश्चित रूप से बड़े बड़े लेवल के व्यापारी बनेंगे, लेकिन बत्तीस वर्ष के बाद। तब तक आपको क्या करना चाहिए? सेल्स, परचेज, मार्केटिंग, ट्रैवलिंग, जितना आप फिरोगे उतना चरोगे। तो अब आपको मेरी बातों पर जो पूरे हमने कुंडली पर बात की उससे निकलता क्या नतीजा कि अगले साल अगस्त के बाद, स्पेशली नवंबर या दिसंबर 2020 में शादी का योग बनेगा। कुंडली मिलाकर शादी करोगे, मैरिटल लाइफ बहुत अच्छी रहेगी। स्वास्थ्य ओवरऑल अच्छा रहेगा। घुटनों में दर्द आपको बहुत जल्दी परेशान करेगा, इसके लिए मैंने आपको बता दिया क्या करना है। जॉब करना है या बिजनेस करना है, ये मैंने क्लियर कर दिया। बत्तीस वर्ष तक जॉब करना है, सेल्स, परचेज, मार्केटिंग, ट्रैवलिंग का जितना फिरोगे उतना लाभ मिलेगा। बत्तीस वर्ष के बाद किसका बिजनेस करना है वो मैंने क्लियर कर दिया है। आपको आज से सूर्य को जल देना, आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करना बहुत अच्छा रहेगा। साथ में जब कृष्ण पक्ष होते हैं तब आपको चंद्रमा को अर्घ्य देना चाहिए। तीसरा, हो सके तो सोमवार को रात को, माफ करेगा, रविवार की रात को खीर बनाकर छत पर रख दें, छन्नी रखें और सोमवार की सुबह उसे किसी जीव जंतु को खिला दीजिए। तीसरा काम, ग्रहण दोष और साथ में अंगारक दोष की आपको पूजा जरूर करवानी चाहिए और इन दोनों के कवच बनते हैं जो गले में धारण कर लोगे तो और भी अच्छा लाभ मिलेगा। हनुमान जी की नित्य पूजा करना और हर मंगलवार को हनुमान जी को सफेद आंकड़े के फूलों की माला बना के चढ़ाना आपके लिए बहुत लाभदायक साबित होगा। तो मुझे पूरी उम्मीद और विश्वास है दर्शकों कि आपको कुंडली भी समझ में आई होगी और यह भी पता लगा होगा कि समस्या है तो समाधान शब्द भी है। भाग्य भरोसे कभी मत बैठिए, क्योंकि हो सकता है कि भाग्य खुद ही आपके भरोसे बैठा हो कि आप कुछ काम करें तो वो आगे बढ़े। मैं अब अपनी वाणी को विराम देता हूं और इजाजत देता हूं और प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद भी आपको जाते जाते कहता हूं।